नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल झा और आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं pigmason cream के बारे में और इस क्रीम के बारे में हम आपको पूरे डिटेल्स में इंफॉर्मेशन देंगे। इसके यूजेस, साइड इफेक्ट्स और लगाने का सही तरीका क्या है, तो पूरी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आपके फेस पे भी pigmentation, मेलेस्मा या काफी ज्यादा daag dhabbe से आप काफी ज्यादा परेशान हो तो आज का ये छोटा सा वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, pigmason cream मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ये यूनिसन कंपनी की बनाई हुई एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है और ये 20 ग्राम की पैकिंग है। और अगर हम इसकी एमआरपी प्राइस के बारे में बात करें तो 85 रुपीज़ है। दोस्तों, इसके अंदर के कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर hydroquinone, tretinoin and mometasone available है, यानी कि इसको थ्री मोस्ट इंग्रेडिएंट्स को मिला करके इसको तैयार किया गया है। दोस्तों, हाइड्रोक्विनन जो होता है ये दोस्तों हमारे स्किन के मेलानिन को हटा करके स्किन को गोरा दिखाने का काम करती है। और जो ट्रीटिनोइन होता है ये एक विटामिन का रूप होता है, ठीक है। तो इसके यूजेस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो दोस्तों इसका जो मेनली यूज होता है वो pigmentation को रिमूव करने के लिए, या फिर आपको मेलेज्मा की समस्या है या आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा daag dhabbe हैं, झुर्रियाँ पड़े हुए हैं, तो ऐसे कंडीशन में डॉक्टर इस क्रीम को रिकमेंड करते हैं। इसके अलावा कुछ लोग इस क्रीम को ऑन मेडिकल काउंटर गोरा होने के लिए यूज़ करना चाहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये कोई फेयरनेस क्रीम नहीं है। अगर आप अपने मर्जी से या किसी के कहने पे इसको गोरा होने के लिए यूज़ करते हो तो आपको रिजल्ट मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोक्विनन होता है जो आपके स्किन के मेलानिन को कम करके स्किन को गोरा दिखा देती है। लेकिन आपको फ्यूचर में बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, इसलिए गोरा होने के लिए यूज़ नहीं करना। इसका जो मेन यूज़ है, अगर आपके स्किन पे daag dhabbe हैं फेस के स्किन पे, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ऐसे क्रीम को यूज़ करने से पहले दोस्तों एक बार स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसके, इसको लगाना कैसे है, इसके लगाने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों ये क्रीम जो है नाइट में सोने से पहले ही आपको अप्लाई करना है, दिन में इसको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। पहले अपने फेस को रात को सोने से पहले फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए फेस वॉश से, और उसके बाद से चेहरे को सुखा ले टॉवेल से। उसके बाद इस क्रीम को आपको हल्के मात्रा में अप्लाई करना है। लेकिन अप्लाई करने से पहले दोस्तों आपको चेक कर लेना है कि ये क्रीम आपके स्किन को सेट कर रहा है या नहीं। तो चेक कैसे करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा क्रीम को ऐसे लगा लीजिएगा और यहाँ पे मसाज करके चेक कर लीजिए। अगर लगाने के बाद आपको यहाँ पे इरिटेशन होती है, इचिंग होती है या रेडनेस हो जाता है तो आप समझ जाना ये क्रीम आपको सेट नहीं कर रहा। तो फिर आप अपने फेस पे लगाते हो तो आपको बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो ऐसे में आपको डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए, ठीक है। इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, स्किन का रेड हो जाना, फिर इचिंग होना, इरिटेशन होना, तो ऐसी समस्या अगर आपको नज़र आती है तो आप इस क्रीम को अवॉइड कीजिएगा।